हेलो मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हमें दे रखा है कि वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड दे रखा है और आपसे कह रहा है कि लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट के लिए आप पॉसिबल एक्सप्रेशंस लिखिए, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड होता क्या है, L into B into H होता है, तो कहने का मतलब इसका फैक्टराइजेशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट तो बहुत ईजी है, देखो वॉल्यूम दे रखा है three x square minus twelve x. तो देखो दोनों को ऑब्जर्व करो, यहाँ दो टर्म है, तीन होते तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग लगाते, तो यहाँ तो ऐसे ही कॉमन आ रहा है, तो देखो थ्री एक्स कॉमन ले लीजिए तो ये एक्स माइनस फोर बचेगा। अब देखो इसके तो फैक्टर हो नहीं सकते, थ्री एक्स को ऐसे लिख लो, थ्री इंटू एक्स और इंटू एक्स माइनस फोर। तो क्या करो, देखो तीन एक्सप्रेशन हो गए, एक दो और तीन, तो एक लेंथ हो जाएगा, दूसरा ब्रेड्थ हो जाएगा, तीसरा हाइट हो जाएगा। किसी को भी आप किसी एक को लेंथ ले सकते हो, किसी एक को ब्रेड्थ ले सकते हो, किसी एक को हाइट ले सकते हो। तो मुझे उम्मीद है you must have understood this part. And now the second part is also the same. Volume of the cuboid is given, that is 12ky square plus 8ky minus 20k, and in all these terms 4k is common. 4k देखो सब में कॉमन मिल जाएगा, तो अंदर में बचेगा थ्री वाई स्क्वायर प्लस का टू वाई माइनस का फाइव, ठीक है, ये कॉमन लेने के बाद में। अभी क्या करो, देखो अंदर में क्या है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, जिसको हम क्या कर सकते हैं, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग लगा के फैक्टराइज कर सकते हैं। तो वो थ्री फाइव जो फिफ्टीन, फिफ्टीन के ऐसे फैक्टर करो जो माइनस करके टू आ जाए, तो फाइव थ्री जब फिफ्टीन, फाइव माइनस थ्री करेंगे तो टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसको मैंने मिडिल टर्म को स्प्लिट कर दिया, ठीक है ना। तो यहाँ से क्या करो, फर्स्ट में से फर्स्ट टू में से क्या कॉमन आ रहा है, वाई, तो वाई जब कॉमन ले लोगे तो कितना बचेगा, थ्री वाई प्लस फाइव, और माइनस यहाँ से वन कॉमन ले लीजिए, तो यहाँ से अंदर में बचेगा थ्री वाई प्लस फाइव। तो देखो three y plus five, three y plus five ये कॉमन है, तो ये दोनों एक ब्रैकेट में आ जाएंगे, ठीक है ना, और बचा हुआ वाई माइनस वन दूसरे ब्रैकेट में चला जाएगा। तो तीन एक्सप्रेशन हमारे पास हो गए हैं, एक तो ये हो गया, एक ये हो गया और एक मैंने इसको ले लिया, ठीक है, क्लियर है। तो इसमें से कोई एक लेंथ बोल देंगे, किसी दूसरे को ब्रेड्थ बोल देंगे, किसी तीसरे को हाइट बोल देंगे, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है आपको ये सारी बातें बिल्कुल समझ में आ गई होंगी। और इस तरीके से हमने चैप्टर टू को अच्छे से पढ़ लिया है। तो चैप्टर थ्री फोर हम पहले से पढ़ चुके हैं, तो वन टू थ्री फोर हो गए हैं। फिफ्थ चैप्टर आपका सिलेबस में है नहीं, तो अब हम अगले वीडियो में कल जब हम नया क्लास स्टार्ट करेंगे तो हम चैप्टर सिक्स से वीडियो बनाएंगे, ठीक है ना, और आपको भेजेंगे, ठीक है। तब तक ये जितना भी है आप रिवाइज़ करते रहिए। अगर कोई आपको डाउट आता है तो कीप ऑन आस्किंग और हम आपकी पूरी मदद करेंगे, ठीक है। Thank you so much for understanding the question.